जिया दूसरों जैसा कि आप सभी को पताए कि second round डियाट, second round डियाट, second round डियान की allotment letter हमारा आ चुपा है, 24 जून को दोपेर के एक बजी हमारा allotment letter आ गया था, लेकिन कापी student के मन में है doubt है कि sir, जो college मिला है या हमें किसी कारणवास college नहीं मिला है, या हमने जो choice filling में जो college select किया थी, उन college का अकिलकार cut-off किया कितना है, हमारी percent थी, उस percent से cut-off कितना गया है, इन सारे doubt को आज के इस video के माददम से हम जो कि clear करेंगे, और second round का cut-off कितना गया है, या नहीं, जैसा कि देख पार है हम इसकी official website पर आ चुके हैं, और जैसे हम इसकी official website पर आते हैं, तो counseling कतिविती वाले options में दोस्तों यहां पर हमें 5 लिंक देखते हैं, लेकिन यहां पर दोस्तों जो second round का जो link हमें दिखाई दे रहे हैं, उनमें हमें cut-off का कोई भी link हमें नहीं दिख रहा है, तो इसका क्या मनलब, क्या हम cut-off नहीं देख पाएंगे, तो बिल्कुल आपके सही सुनाएं, आप online cut-off check नहीं कर सकते हैं, कि आपके college का cut-off कितना गया है, इस बात का आपको business द्यान रखना है, आप college का cut-off नहीं first round में ही आपको बताया था कि online cut-off नहीं देख सकते हैं, इसका cut-off आपको अगर देखना है, डियेड का, तो आपको offline देखना पड़ेगा, आप offline देखना होगा मतलब कि आपने जो choice feeling में college select के थे, उन college में से आपको जिस college का cut-off देखना है, उस college में जाकर के ही, आप cut-off दे देख पाएंगी, तो student के मनवे questions थे कि हम cut-off नहीं देख पा रहे हैं, तो मैं आपको कॉलेज मिल गया है, तो पिर आप क्या करना कि 29 जून से पहले-पहले आप, दोस्तों, यहां पर अपनी fees जमा कर देना, और fees जमा करने से पहले-पहले आपको क्या करना कि आपको जो भी कॉले अलोट किया है, उस कॉले में जाकर कि आपको सबसे पहले document verification करवाने पढ़ेंगे, document verification complete होने के बाद में ही आप अपनी पीस पर पाएंगे, अगर आपको government college मिल मिला है, तो तो पिर आप यहां से online piece पर पाएंग, 9000, लेकिन अगर आपको private college मिला है, तो आपको कॉले म बाइ